हलो एवरीवन कैसे हैं आप लोग वेलकम बेक टू माई चैनल और आज जब हम बाहर आए तब सनराइस हो रहा था तो बस हमने गे व्यू कैप्चर किया है हमें नेचर व्यू बहुत ही अच्छे लगते हैं फिर हमने सूर्भगवान को अर्ग दिया और फिर जल्दी से हम थोड़ा से उसमें ओल और सॉल डाल के भी बॉयल कर सकते हैं 5-7 मिर्स तक हमने बॉयल किया उसके वह हमने स्ट्रेंड किया फिर नूडल्स को ठंडी पानी के नीचे थोड़ी दियर के लिए रखा थंडे हो गए तो उनको हाई फ्लेम पे फटा-फट डीप फ्राइ किया औ क्योंकि आज हमें अपनी छोटी बेटी को लेका जाना था वो बहुत टाइम से प्लेस्टेशन के लिए बोल रही थे तो इस बार हम लोगों ने उसको सप्राइज देने का सूचा तो अब हम लोग पीएस बाई करने के लिए स्टोर आ गए हैं और यहां आपको सिप बीडि बेटी को भी साथ में ले लेते हैं उसको अच्छा लगेगा वो समझ नहीं पाएगी कि उसको क्यों लेके हम लोग इधर आयो हैं वो इधर अपना गेम्स बगारा देख रहे थे तो उसको कुछ गेम्स चाहिए थे लेकिन उसको समझ में नहीं आ रहा था कि हम गेम्स क्यों देख रहे हैं उसको बिल्कुल भी आइडिया नहीं था कि हम लोगोंने प्लेस्टेशन अल्रेडी उसके लिए बाय कर लिया है और एक पहले भी प्लेस्टेशन हम लोगों के पास था लेकिन वह बहुत पुराना हो गया था जो हमने बड़ी बेटी के टाइम पे लिया था तो विल्कुल भी वर्क नहीं कर रहा था और मेरी छोटी बेटी ने थोड़ आई इसमें खेला था लेकिन फिर वो काम करना उसने बंद कर दिया तो वो बोली थी कि प्लेस्टेशन रहेगा तो हम अपने फ्रेंज के साथ खेल पाएंगे अभी विंटरी स्टार्ट हो गया तो बच्चे बहां नहीं के सरते तो उन लोगों को बस कुछ ना कुछ घर में खेलने के लिए ही चाहिए और ये ब्लेस्टेशन हम लोगों ने अपकोर्स ब्लैक फ्राइडे में ही बाई किया तो डील अच्छी मिली थी तो हम लोगों ने तुरंद फिर बाई करी लिए हम अच्छी मिली तो पूपन दबाउक बिकास वहां डूपन दबाउक बिकास वहां टो प्लेक अलॉट ऐसा वह बोलती थी कि उसको बहुत खेलना है एक वाय प्लेस्टेशन जब आजाएगा और ये देखे प्लेस्टेशन उसने निकाल लिया और एक जोईस्टिक वी साथ मे आप लोगों को एक और चाहिए तो वह लोगों ने अल्डेडी ओर्डर कर लिया और जस्ट डांस टूंटी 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 की भी सीडी ले लिया बर कमन्त हम लोगों के लिए बहुत एक्साइटिंग रहा क्योंकि नॉवंबर में मेरी बड़ी वी थी और हमें भी सप् को भी अपने बच्चों से कभी ना कभी छोटा सा ही गिफ मिला होगा तो फीलिंग जो आती है ना रहा मेरा बॉडी ट्रेवल किट यह जो यूएस की पॉपलर सिंगर है अरियाना ग्रांडे उनके ही नाम का यह व्रांड है इसमें फोर तिंग्स हैं हैंड एंड बॉडी क् पर्फ्यूम और यह छोटे-छोटे पर्फ्यूम के डिफ्रेंट डिफ्रेंट ब्रेंट के सेंपल्स हैं ट्राय आउट करने के लिए जिसमें लैंकाम पैरेज प्रेड़ा क्रेंडी राल्फ लॉरन मिस्ट योर यह सभी है और इनकी फ्रेग्रंस बहुत ही अच्छे एक्ष कर चुकी थी और उसने में प्यारा सा बर्डे कार्ड भी दिया तो उसको बूला तुमने तो हमें बहुत अच्छा बहुत प्यारा कार्ड दिया है वह जाके बहुत हैपी छुटी-छुटी सभी सेंपल्स हैं सो बहुत अच्छा रहता है के लिए उनकी प्रेग्रेंस बहु और हम लोग ने बहुत फंद किया अपकोस आप लोग देख रहे होंगे कि बहुत कुछ बाय किया है आज हमने और हमें भी अपना बर्डे किप्ट अपनी बेटी से मिला हुआ है हमने सोचा था कि ये वीडियो बाद में बनाएंगे बट मेरी बेटी का मन था कि नहीं ममा आज कि पर नाओ और उसके कहने पर ही वीडियो ये वरी बॉक्स हमने अब उपन कर लिया है और अब हम आपको दिखाते हैं के इसमें क्या क्या है और यह हैंड और बोडी क्रीम ये बहुत ही एक्छा रहेगा और ये रैत्स समक्रूप और ये तीसरा है बॉडि ऑईल एंड एकर यह तो बस चल्दी से इनको बापस बैग में रख देते हैं तो अच्छा था ही साथ में जिसने गिफ्ट दिया बूबी बहुत अच्छी है I am really proud of her और बाद में हमने देखा कि box में नीचे एक छोटा सा पेपर रखा हुआ है जिसमें कुछ मैसेज मेरे लिए लिए लिखा हुआ था जो हमने बाद में उसको रीड की उसने जो हमें मैसेज लिखा था वो हम आपको पढ़के बताते हैं उसने लिखा था happiest birthday to my amazing mom who has raised me so well I hope to return your kindness in the future Really I was so emotional to read this beautiful message gift तो अपने आप में बहुत ही अच्छा था बट उससे और भी अच्छा हमें उसका यह message लगा Actually क्या होता है हम Indians अपनी feelings अपने parents को इसली नहीं बोल पाते हैं अपने parents को even thank you तो बोलना चाहिए कि महाँ लिए इतना सब कुछ किया और हम उन्हें thank you भी नहीं बोल पा रहे हैं Chinese phil के लिए हमें noodles पहले से ही deep fry करके रख लिए थे और अभी मेरे पास जो भी veggies थी वह हमने यूज किये हुए हैं जैसे की green bell pepper है cabbage है onion है tomatoes है मेरे पास आज यही अबलेबन थे तो वही बैजीज हम यूज करने वाले हैं और Chinese phil बनाने के लिए जो हमने sauce लिए हुए है उनमें से जो है ओए है शैजवान चटनी, कैचप, मसाला चिली सॉस, रेड चिली सॉस, ग्रीन चिली सॉस, विनेगर, सोई सॉस यह सब हमने लिए हुए हैं और अब हमने जो भी veggies चॉप करके रखे हुए थी उसको सब जो हमने deep fry करके noodles रखे हुए हैं उनमें सब mix करेंगे और veggies को noodles में बहुत बढ़िया से mix करेंगे जिससे सारी सबजी noodles के साथ अच्छे से मिल जाए और यह Chinese भेल हमनों को बहुत अच्छी लगी और इसके लिए हमने noodles deep fry करके एक जिप लॉग में अच्छे से करके रख लिया है तो हम आगे भी इसको यू क्षे लिए और उसके बार फिर हम उसमें विनिगर रेट चिली सौस ग्रीन चिली सौस और कैचप और फिर उसमें सेगमाद चट्नी फिर अच्छे से को मिक्स करेंगे जिससे सारी सौस में नहीं क्षे है और चाइनीज भेल हम बना रहे है तो हमें लग रहा था क्या नहीं क्योंकि थोड़ा स्पाइसी तो होई गया था बट उसको बहुत अच्छी लगी उसने एक बार नी दो दो बार लिया तो ये मेरे लिए बहुत ही मज़ेदार बात रहे और आज डिनर में मेरा खाना बनाने का विल्कुल भी मूद नहीं था और ये भी था कि कुछ ऐसा चटप बेदार बनाई जो दोनों बच्चियों को बहुत अच्छी लगी फिर उसमें लास्ट में ब्लैक सॉल भी थोड़ा डाला और बलैक पैपर भी डाला बार में थोड़ा वाइट सॉल्ट भी डाला और हमने सभी सॉस और सभी इतना भी ब्लैक पैपर उगर था वो सब्सक्र दिया और चाइनीज भेल बनाई और बस उसको अच्छे से बॉल में लगा के सर्व करना है और आप लों को आइडिया लगी गया होगा कि आज का दिन हमारा बहुत हेक्टी रहा इसलिए आज हमने चाइनीज भेल बनाई और वो सब को बहुत पसंद आई यह हमारे लिए बहु वीडियो एंड करते हैं होप आप लों को अच्छा लगेगा प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब थेंक यू